Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, neet 21 के बारे में इंफॉर्मेशन चेंज हो रही है। कभी ये कहा जा रहा है कि neet 21 साल में दो बार होगी, तो कभी ये कहा जा रहा है कि ये ऑनलाइन मोड में होगी, लेकिन ऑफिशियल इंफॉर्मेशन अभी तक रिलीज नहीं हुई है। आज की latest information Time of India के मुताबिक यह है कि इस साल नीट एग्जाम pattern में कोई चेंज नहीं होगा, ये Government का कहना है। neet 21 का एग्जाम जून जुलाई में पेन एंड पेपर मोड यानी ऑफलाइन होगा। उच्च शिक्षा सचिव अमित खारे का ये कहना है कि स्टूडेंट पर इस तरह के शॉर्ट नोटिस में कोई चेंज करना अनुचित नहीं होगा और एग्जाम आयोजित करने में लेट होने से न्यू सेशन इफेक्ट होगा। शिक्षा मंत्रालय ये चाहता है कि मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम साल में दो बार कंप्यूटर मोड में आयोजित हो, मगर हेल्थ मिनिस्ट्री से टाइम पर इस विषय पर सहमति नहीं बन पाई है। नीट की दो बार आयोजित होने की डिमांड इसलिए बढ़ रही थी कि 2020 में जेईई मेन के सेकंड अटेम्प्ट में 28% स्टूडेंट ने अच्छा स्कोर किया था। अमित खारे ने आगे कहा है कि जेईई की एग्जाम ऑनलाइन मोड में होती है, मगर जेईई और नीट में अंतर है। जेईई का एंट्रेंस एग्जाम सभी इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन के लिए कंपलसरी नहीं है, बल्कि नीट सभी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए कंपलसरी है। और बायोलॉजी का स्टूडेंट कंप्यूटर के साथ इतना फैमिलराइज नहीं है। यही कारण है कि किसी भी चेंजिंग के लिए हम 6 से 8 महीने का नोटिस देंगे। अमित खारे का कहना है कि इस साल नीट यूजी exam date जल्दी ही अनाउंस कर दी जाएगी। तो दोस्तों, exam date तो 10 मार्च तक अनाउंस होने की पूरी पूरी संभावना है। ये तो एनटीए की डायरेक्टर विनीत जोशी का भी कहना है कि हम मार्च से के फर्स्ट वीक में ही ये डेट अनाउंस कर देंगे। तो हम आशा कर रहे हैं कि इसी वीक में ये सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो वेट करते हैं ऑफिशियल अनाउंसमेंट का। जो भी इसके बारे में अपडेट होगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप स्टडी पर ध्यान रखें और अच्छी तरह से स्टडी करें। तो दोस्तों, जैसे ही कोई इसके बारे में अपडेट मिलेगी मैं वीडियो में आपको बता दूंगा। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।